Hello friends, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, हमारा जो आज का वीडियो है वो हमारी जो eCommerce की सीरीज है PHP की, उसका 22nd video है। और आज के वीडियो में फ्रेंड्स एक छोटा सा एरर हमारा और पेंडिंग है यहाँ पे, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स जो एरर है वो बेसिकली इस तरीके से है कि जब भी मैं मेरे ऑर्डर मास्टर में जाता हूँ, किसी भी ऑर्डर के अंदर मैं जाता हूँ और मैं यहाँ से जब मेरे स्टेटस को चेंज करता हूँ, लेट से ये शिफ्ट है मेरा, मैं अगर यहाँ पे साइज डाल भी दूँ या ये मैं ना भी डालूं और सबमिट के बटन पे क्लिक करता हूं तो मेरा यहाँ पे कुछ एक एरर आता है इस तरीके का। तो ये एरर क्यों आ रहा है इसके बारे में मैं आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ और साथ ही साथ इसको कैसे रिजॉल्व करेंगे वो भी चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे। तो फ्रेंड्स जब मैंने ये Shiprocket का वीडियो बनाया था तो वो टाइम पे मैंने एक चीज़ तो आप लोगों को ये बताई थी कि जो भी हमारा function.inc.php है, एक तो हमें यहाँ पे टोकन डालना है। ये जो सबसे पहला एरर आ रहा है यहाँ पे ये वाला, ये इस वजह से आ रहा है क्योंकि हमारा यहाँ पे जो टोकन है वो प्रॉपर पड़ा नहीं हुआ है, ईमेल आईडी और ये जो पासवर्ड है। ये ऑलरेडी मैंने मेरे Shiprocket के वीडियो में सारा कुछ एक्सप्लेन कर रहा था, तो आप इसको वहां से देख सकते हैं। मैं फिलहाल के लिए ये काम कर रहा हूँ कि जो मेरा ईमेल आईडी है जो कि मेरा ये हो गया, और जो मेरा यहाँ पे पासवर्ड है, मैं पासवर्ड एक्चुअली भूल गया क्या था, तो मैं एक नया पासवर्ड डाल देता हूँ और इसको लेके मैं यहाँ पे इंप्लीमेंट कर देता हूँ। पासवर्ड मैंने अभी डाला है vishal@12। इन दोनों को लेके ये क्या करेगा देखिए, सबसे पहले ये करता है कि आपको एक टोकन बना के देता है और वो टोकन को ये डालता है Shiprocket टोकन की टेबल में। तो हमारा जो कोड है फ्रेंड्स ये इस तरीके से यहाँ पे चलता है कि ये जनरेट यहाँ पे टोकन करता है और ये टोकन के लिए ये चीज चेक करता है कि जो टोकन है वो बेसिकली एक पर्टिकुलर टाइम है, वो टाइम से अगर पुराना है तो वो टोकन जनरेट करेगा, अदरवाइज जो भी डेटा डेटाबेस की टेबल में पड़ी हुई है वो उठा लेगा। तो यहाँ पे ये जो एक्चुअली जो आप मेरी ये टेबल देख रहे हैं, ये Shiprocket टोकन वाली, ये मैंने टेस्ट करा था यहाँ पे। तो एक तो ये काम कर लीजिएगा कि इस पे जो है कोई भी पुराना डेटा डाल दीजिएगा। अगर आप लोगों ने टोकन पहले जनरेट करा है बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करा है तो बस एक तो यहाँ पे कोई भी पुरानी डेट डाल दीजिएगा जिससे टोकन जनरेट हो जाएगा। अब कई बार लोगों के साथ ये दिक्कत है कि जब वो, मैं नीचे आता हूँ एक बार टोकन के कोड में, यहाँ पे अगर यहाँ पे आपने गलत ईमेल आईडी और पासवर्ड डाला अपना, लेट से मैं इसको vishal@1 कर देता हूँ, तो देखिए क्या होगा। हम लोग आएंगे यहाँ पे, मैं इसका स्टेटस चेंज करूंगा, शिफ्ट करूंगा 1111, सबमिट के बटन पे क्लिक करूंगा। अगेन ये टोकन की लाइन में एरर बोल रहा है लाइन नंबर 61 में। अब अगर मैं लाइन नंबर 61 पे आऊंगा यहाँ पे, और अगर मैं ये जो मेरा वेरिएबल है इसको मैं प्रिंट करके देखूं, मैं यहाँ पे बोल देता हूं prx of this, एक बार अभी मैं राइट क्लिक करके रीलोड करूं तो देखिए, इसको मैं शिफ्ट करता हूं, PRX लगाया हुआ है, लगाया हुआ है, 1111। टोकन क्या जनरेट हुआ है? अच्छा, डेट चेंज हो गई है, डेट हमें एक बार फिर से कोई पुरानी लेके जानी पड़ेगी। और इस बार मैं दोबारा सबमिट के बटन पे क्लिक करता हूं। अब देखिए ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है these credential do not match our record. तो पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि हमें कोई टोकन मिला भी है कि नहीं मिला। जब भी हम डिटेल चेंज करते हैं और अगर हमारी ये पर्टिकुलर चीज, ये जो हमारा है इसके अंदर टोकन ही जनरेट नहीं हुआ हमारा, जब टोकन ही जनरेट नहीं होगा तो ये चीज बनेगी भी नहीं, जब ये चीज बनेगी नहीं तो होगी नहीं। तो यहां पे एक तो हम लगाएंगे SQL query if is set, अगर तो ये एग्जिस्ट करा तब तो ये जो कहानी चल रही है ये चलती रहेगी। अगर ये हुआ, इसको भी मैं इधर कर देता हूं, अगर ये चीज एग्जिस्ट करेगी तब तो ये इधर चलेगा, और अगर ये चीज एग्जिस्ट नहीं करेगी इसका मतलब क्या है, कोड में कहीं ना कहीं कुछ तो इशू हुआ है। जब कोड में हमारे कहीं पे कुछ ना कुछ इशू हुआ है तो उसकी वैल्यू निकाल लेते हैं। एक काम और कर लेते हैं कि इसको ट्रू कर लेते हैं। ट्रू करेंगे तो क्या होगा कि जो डेटा आएगा वो हमारा जेसन के फॉर्मेट, एरे के फॉर्मेट में आ जाएगा। तो एक बार मैं इसे करेक्ट कर देता हूँ और दोबारा रीलोड करता हूँ तो ये इस ऑब्जेक्ट की जगह यहाँ पे एरर दे देगा। और अगर मैं करेक्ट डिटेल डालूं तब क्या करेगा, तो आप देखिए यहाँ पे ये मुझे ये टोकन निकाल के देगा। तो मैं यहाँ पे कंडीशन इस हिसाब से लगाता हूं कि अगर मुझे ये टोकन एग्जिस्ट मिला तो इस टोकन की वैल्यू ले ले, और अगर ये टोकन एग्जिस्ट नहीं मिला, कोई भी इश्यू हुआ तो ये बनेगा नहीं, और जब ये बनेगा नहीं तो वो टाइम पे हमारे पास जो डेटा आएगा वो आएगा इस मैसेज में। एल्स मैं यहाँ पे रिटर्न कर दूंगा, ये जो भी मेरा मैसेज है, मैसेज मुझे कहां से मिलेगा, इसके अंदर के मैसेज से, इसका मैसेज, इसको मैं यहां से इको कर देता हूं। अब ये फंक्शन देखते हैं, ये जो कोड है ये कहां पे कॉल हो रहा है एक बार देखते हैं। ये यहाँ पे कॉल हो रहा है और ये कहां से आ रहा होगा, ये मेरा बेसिकली इस पेज से आ रहा होगा, ऑर्डर अंडरस्कोर मास्टर डिटेल से, ऑर्डर अंडरस्कोर मास्टर डिटेल। तो ये कहीं नीचे आ रहा होगा, हम लोग कहीं पे चेंज करते हैं, देखिए ये ऑर्डर स्टेटस चेंज करते हैं, यहाँ से हम लोग आते हैं इस फंक्शन पे और ये चीज़ चेक करते हैं। और नहीं, ये तो कैंसिल वाला है शायद, ये रहा हमारा ऑर्डर स्टेटस वाला, यहाँ से टोकन निकालते हैं। अब इधर चलते हैं, ये टोकन आएगा। अब टोकन क्या करेगा हमें यहाँ पे कि यहां से हमें बेसिकली टोकन मिल रहा है। अब अगर मेरी ये चीज ब्लैंक हो गई, मुझे टोकन अगर ब्लैंक मिला तो मैं यहां पे एक कंडीशन लगा देता हूं कि अगर If this token is equal to blank, अगर ये टोकन ब्लैंक हुआ या ये not equal to blank है तभी मेरी ये कंडीशन चलेगी, अदरवाइज इसे चलाऊंगा ही नहीं। अब मैं एक बार चलता हूं यहाँ पे, क्रेडेंशियल मेरे गलत है, ध्यान रखिएगा। हमने शिफ्ट पे गए, 1111 डाला, सबमिट के बटन पे क्लिक करा, तो इस बार ये बताएगा these credential do not match our record. जब ये एरर मेरे पास आएगी इसका मतलब जो कोई गड़बड़ आ रही है मेरे साथ वो इस समय आ रही है हमारे टोकन से रिलेटेड। और भी एक काम करेंगे, इस एरर मैसेज को भी थोड़ा सा प्रोमिनेंट कर देते हैं। यहाँ पे ये आ रहा है मेरा एरर मैसेज, तो इसको मैं काम कर लेता हूँ, एक डिव में ले लेता हूँ कुछ इस तरीके से, और ये जो डिव है इसको बोल देते हैं margin top, let's say 10 pixel, थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं। अच्छा ये बढ़ेगा नहीं, पैडिंग करके देखें इसे, पैडिंग टॉप हुआ ये, और टोटल खाली पैडिंग ही दे दें इसे अगर, तो बिल्कुल ठीक है यहाँ तक। और बॉटम से पैडिंग में, बॉटम से जो पैडिंग है वो मैं 0 पिक्सल कर देता हूँ, और फॉन्ट का जो साइज है वो मैं कर देता हूँ 20 पिक्सल, और कलर होगा खाली उसको मैं कर देता हूँ रेड। देखिए आप प्रोमिनेंट दिख रहा है यहाँ पे। और इसका जो साइज है फॉन्ट वेट, इसको कर देते हैं बोल्ड। देखिए अब प्रॉपर रेड कलर से बराबर दिख रहा है ये। इन सबको मैं कॉपी कर लेता हूँ और मेरे जो CSS की फाइल है वहां डाल देता हूँ। असेट्स CSS style में चलते हैं और नीचे इधर की तरफ मैं डाल देता हूँ, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ let's say ship error. ये सारी की सारी चीजें यहाँ डाल देता हूँ। और जो मेरा ये डिव, ये मैसेज बन रहा है यहाँ पे इधर की तरफ, कौन सा वाला, ये वाला, इसको ले लेते हैं एक डिव में, एक डिव में, और जो इसकी क्लास हो जाएगी वो ये हो जाएगी, और इसको यहां से कर देते हैं बंद। That's it. एक बार चलते हैं फिर से, और यहां एक और चीज डाल देते हैं टोकन एरर, जिससे हमें यह भी पता चल जाए ये एरर आ कहां से रही है। एक बार चलते हैं इधर, तो देखिए मैं आया इधर, मैंने इस बार शिफ्ट करा, बटन पे क्लिक करा, तो इसने मुझे यहाँ पे ये एरर दिखा दी। कंट्रोल F5 कर लेते हैं, शायद CSS हमारी रिफ्लेक्ट नहीं हुई, बिल्कुल बराबर आ गई। तो टोकन का एरर तो आपका हो गया क्लियर। अब अगर मैं टोकन सही कर दूं यहाँ पे, तो ऊपर चलते हैं, टोकन को इस बार ठीक कर देते हैं, मैं 2 कर देता हूं। इस बार अगर मैं चेंज करूं तो देखिए क्या होगी, नई एरर आएगी 1111, इस बार मेरी एक नई एरर आने लगी, ये वाली। अब ये एरर क्यों आई है, इसके पीछे भी रीजन है। ये आपकी 166 लाइन में आ रही होगी, पर मैंने यहाँ पे कुछ कोड ऐड किया इसलिए मेरी नीचे हो गई। कंट्रोल जी 171 करते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं इसको PRX करूं तो ये जो एरर है ये आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ जाएगी क्या है। चलेंगे, अब देखिए एरर क्या थी। एरर यहाँ पे सिर्फ इतनी थी, क्या? Order date can not be more than 6 months old from current date. अब ये डिपेंड करता है बेसिकली कि यहां पे आपका क्या हो रहा है। अगर आपके पास ये चीज आ रही है, अगेन मैं यहां पे भी ट्रू कर देता हूं। अब हो क्या रहा है कि यहां पे कोड में एरर आने की वजह से मेरी ये जो दोनों चीजें बनती हैं, ऑर्डर आईडी और शिपमेंट आईडी, ये बनी नहीं रही है। जब ये चीज मेरी बनी नहीं रही है तो मेरी ये एरर आ रही है। एक एरर और आ सकती है। Let's say हम लोग शिफ्ट में गए और मैंने ये डेटा नहीं डाला, लेंथ, ब्रेथ, हाइट, वेट का कोई डेटा नहीं डाला, सबमिट कर दिया, तो भी मेरी एरर आएगी। अभी मेरी ये पर्टिकुलर एरर आएगी। तो जो भी एरर आई है इस एरर को भी हम लोग विजिबल करा लेते हैं, दिखा लेते हैं यहाँ पे। उसके लिए मैं यहाँ पे एक तो ये जो डेटा आएगा मेरा, पहले मैं इस पे ये जो आएगा मेरा डेटा ये भी मेरा अब एरे की फॉर्म में आएगा, तो इसको भी मैं एरे की फॉर्म में ले लेता हूं। अगर सब कुछ सही होगा तो ये डेटा आएगा। तो मैं क्या करता हूं, इसको if is set में लगा देता हूं। If is set, अगर ये भी एग्जिस्ट कर रहा है, इस सेट हो रहा है, एंड ये भी इस सेट हो रहा है, दोनों चीजें आ रही हैं भाई, फिर तो सब कुछ ठीक है, कोई चिंता की बात ही नहीं है। जो मैसेज दिखाना है जैसे चल रहा है सब कुछ वैसे ही चलने दिया जाए, that's it. और अगर ये चीज नहीं आई है इसका मतलब कुछ ना कुछ कहीं एरर हुई है, एल्स इसका मतलब कहीं पे कुछ ना कुछ एरर हुई है। जब एरर होगी तो हम लोगों को एरर्स के अंदर जाना पड़ेगा। किसके अंदर एरर होगी? इसके अंदर एरर्स होगी। तो हम लोग यहां चलाएंगे, इसको भी मैं चेक कर लेता हूं एक्चुअली मैं if is set से। If is set, इसके अंदर होगी हमारी एक एरर नाम से फील्ड, ये वाला फील्ड ये होगा। अगर ये चीज एग्जिस्ट करी तो हम यहां आए, और अगर ये भी एग्जिस्ट नहीं करा तो मैं एक यहां पे मैसेज दिखा लेता हूं, और मैसेज को मैं दिखाता हूं वो जो डिव बनाया था हमने उसी के अंदर, इस डिव के अंदर आए और यहां पे मैं मैसेज दिखा देता हूं। मैसेज में बोल देता हूं कि Shiprocket API error message, मुझे पता ही नहीं है इस बार क्या हुआ, तो मैं डाल देता हूं समथिंग वेंट रॉन्ग।
और अगर ये इधर आया, वो एरर वाला जो है हमारा ये बना है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक फॉर ईच लूप चलाता हूँ, क्योंकि मुझे ये नहीं पता ना कि एरर मेरी किस किस तरीके की है यहाँ पे। और इसको मैं एसोसिएटिव एरे में लेता हूँ और यहाँ पे चला देता हूँ। अब एरर हमारी कैसे बन रही है, एक तो ये आ रही है, ये हमारी की है और ये हमारी इसकी वैल्यू आ रही है। चलते हैं इधर, तो इसी डिव के अंदर में, इसी वाले डिव के अंदर में यहां पे ये मेरा लूप पे घूमता रहेगा। तो यहां पे मैं एक वेरिएबल बना लेता हूं, let's say error HTML is equal to blank, क्योंकि मुझे पता नहीं ना कि इसमें कितना डेटा मेरा एरर का आने वाला है। तो मैं बोल देता हूं this concatenate करेंगे। सबसे पहले मैं ये ले लेता हूं, ये वाला ऑर्डर डेट, इसकी की ले लेता हूं, डॉट कॉन्कैटिनेट डॉट, और यहां पे मैं ये जो वेल है इसके अंदर का जीरो इंडेक्स ले लेता हूं, जीरो इंडेक्स, that's it. अब ये बार बार इसमें कॉन्कैटिनेट होता रहेगा और जब इसमें कॉन्कैटिनेट होता रहेगा तो एंड में हम लोग इसी में डाल देते हैं, इसको भी डायनामिक कर लेते हैं। चलिए कुछ तो मेरा गड़बड़ है कहीं पे, डबल कोट्स, इसको मैं यहां ले लेता हूं और ये जो एरर मैसेज है इसे मैं यहां बना लेता हूं। और ये जो मेरा मैसेज था समथिंग वेंट रॉन्ग वाला, इसको भी मैं, ये वाला जो था मेरा, इसको भी मैं इसी में ले लेता हूं। तो फायदा बेसिकली क्या होगा कि ऊपर भी मेरा यही वेरिएबल बन रहा है, नीचे भी मेरा यही वेरिएबल बन रहा है, तो एक ही जगह से हमारा जो काम है पूरे का पूरा हो जाएगा। सब कुछ ठीक लग रहा है वैसे, चलते हैं एक बार रीलोड करके देख लेते हैं, बराबर है। और इसी के साथ साथ इसमें एक BR भी डाल देते हैं। अब देखिए आ गया बराबर डेटा। ये बताया इसने कि यहां पे क्या दिक्कत है, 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 that's it. थोड़ी सी और स्पेसिंग कर लेते हैं यहां पे। इसको भी अगर आपको बोल्ड करना है तो बोल्ड कर सकते हो कि भाई ये अब बता रहा है कि ये पर्टिकुलर हेडिंग में ये दिक्कत है। Let's say मैं इधर आया और मैंने इन दो में डेटा डाला, वेट में नहीं डाला और अभी भी डेट का गड़बड़ है मेरा। अब देखिए इसने ऑर्डर डेट में बताया कि ये गड़बड़ है, वेट में इसने ये बताया कि जीरो से बड़ा डेटा होना चाहिए। अगर मैं इन दोनों को भी करके सारा कुछ सही डाल दूं तो भी मेरा यहाँ पे जो ऑर्डर डेट है उसका डेटा एरर तो एटलीस्ट आ ही रहा है, उसको भी रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो उसको रिजॉल्व करने का एक ही तरीका है कि जो भी आपका ऑर्डर है वो हमेशा नया होना चाहिए। अब प्रॉब्लम ये है कि मैंने मेरे डेटाबेस का जो बैकअप है वो करके डाला है, तो उस वजह से मेरा ये जो फील्ड है इसमें यहाँ पे एरर आ रहा है। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि जो ऑर्डर मेरा प्लेस हुआ है, कौन सा वाला, ऑर्डर आईडी 2 का, इस ऑर्डर आईडी की डेट चेंज कर देता हूँ। जब आप रन टाइम पे नया डेटा लेके आएंगे ना अपना, तो वो टाइम पे तो ये अपने आप ही ठीक हो जाएगा। मेरे केस में ये दिक्कत क्यों है, क्योंकि ये ऑर्डर मेरा बहुत पुराना था। यहाँ पे आए, मैं गया शिफ्ट में 1111, सबमिट के बटन पे क्लिक करा, ये देख लीजिए ऑर्डर आईडी और शिपमेंट आईडी जो थी वो मेरी जनरेट हो गई। और जो ये ऑर्डर आईडी और शिपमेंट आईडी थी, अगर मैं ये ऑर्डर में जाऊं, ये ऑर्डर आईडी में आप देखिए अभी कोई डेटा नहीं है। जैसे ही मैं इसे रीलोड करूंगा तो ये देखिए ऑर्डर आईडी शिपमेंट आईडी आ गई। तो ये बेसिकली एक इशू था यहाँ पे जो आपको ऊपर की तरफ दिखता था, जिसकी कई बार आप लोगों के कोड में एरर आती थी, जो आप लोगों ने बोला भी, मैंने कई बार ये मेरा यूट्यूब पे भी इवन व्हाट्सएप पे भी मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश करी कि भाई वो जो एरे बन रहा है उस एरे के इंडेक्स में कोई दिक्कत है, और कोई भी दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आप लोगों का जो एरे है, एरर था यहाँ पे बेसिकली, अब आपको समझ में आ गया होगा क्यों वो आ रहा था और किस तरीके से उसे रिजॉल्व कर सकते थे। नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स जो हमारा कैटेगरी का इशू था उसको हम लोग रिजॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। I hope जो मैंने आपको ये एक्सप्लेन करा है समझ आया होगा। कहीं पे कोई डाउट है, क्वेश्चन है तो प्लीज़ वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। सोर्स कोड का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, जहां से आप मेरे वेबसाइट पे जाके पे करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल अगर आपने हमारा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.